तो ये Concept ना बहुत जरूरी है समझना, and you will never forget it because I have shown you the process how it happens. तो ये Concept अगर पता है तो ये सवाल ऐसे हो जाएगा, लापता हो जाएगा, कर दोगे झटाक से, नहीं पता होगा तो नहीं कर पाओगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, क्वेश्चन नंबर छह आपसे कह रहा है कि पैंतीस कॉन्जिक्यूटिव यानी क्रमागत संख्याएं हैं और वो भी नेचुरल नंबर्स हैं, प्राकृतिक संख्याएं हैं। उनका औसत आपको क्या दिया हुआ है? उनका औसत आपको दिया हुआ है कि वो एन है। तो यहां पर इंपॉर्टेंट क्या है, पैंतीस नेचुरल नंबर्स हैं, कॉन्जिक्यूटिव हैं, उनका औसत आपको दिया हुआ है एन। अगर हम पहले दस नंबरों को कह रहा है कि ड्रॉप कर दें और अगले दस नंबर इंक्लूड कर ले, औसत हमारा चेंज होकर एम हो जाएगा। ओहो, पहले औसत एन था, अब औसत एम हो गया, क्योंकि तुमने पहले दस नंबर ड्रॉप कर दिए और अगले दस नंबर ऐड कर दिए। वाह वाह। आगे ये भी दिया हुआ है कि एम और एन में एक रिलेशनशिप है कि m square minus n square छह सौ के बराबर है, है ना। अब आपसे कह रहा है कि मुझे थ्री एम और फाइव एन का औसत बता दो। वाह, आपको पता है पहले एम निकलेगा और एन निकलेगा, तब हम थ्री एम और फाइव एन का औसत निकाल पाएंगे। तो मुझे कुल मिला के एम और एन निकालना है। अब इस सवाल का सबसे जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो ये है कि भैया ये दस नंबरों को ड्रॉप करके और अगले दस नंबरों को लाने से औसत पे क्या फर्क पड़ेगा, ठीक है, इससे औसत पे क्या फर्क पड़ेगा। अच्छा सवाल है, थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा मैं। तो जरा इसके लिए ना मैं एक इस तरह की स्लाइड ले आता हूं ताकि तुम्हें कुछ दिखा पाऊं, ठीक है। देखोगे तुम लोग तो देखो, बहुत अच्छे से समझा दूं ये चीज कि नंबरों को ड्रॉप करके लाने से क्या फर्क पड़ता है। तो मैं कुछ नंबर तुम्हारे सामने लिखने जा रहा हूं, कुछ क्रमागत संख्या लिख लें, तीन, तीन लिखा मैंने यहां पर, तीन लिखा मैंने, तीन, चार, पांच, छह, सात, ठीक है, आठ, नौ और दस। ये कुछ नंबर्स हैं, इसको बहुत ध्यान से ऐसे लिख दिया है, इसको जरा थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब जरा एक बात बताओ, मैं यहां पर एक नंबर लिख रहा हूं चार और एक नंबर लिख रहा हूं पांच और एक नंबर लिख रहा हूं छह और एक नंबर लिख रहा हूं सात, ठीक है, लाइक this. तीन भी रख लो यहां पर, तीन, चार, पांच, छह, सात। अब देखो मैं कुछ करने जा रहा हूं, जरा इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। जरा मुझे बताओ इसका औसत क्या है, इस नंबर का औसत अभी क्या है, can you tell me? तो इस नंबर का औसत अभी पांच है, है कि नहीं है? यस। इस नंबर का औसत कितना है? पांच है। थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन का औसत पांच है अभी, क्योंकि कॉन्जिक्यूटिव नंबर से मिडिल नंबर औसत हो गया इसका। अब देखो मैं क्या करने जा रहा हूं, मैं इस तीन को यहां से हटा दूंगा, ठीक है, और मैं एक आठ यहां पर ले आऊंगा। जरा बताओ औसत के साथ क्या हुआ, अब औसत तुम्हारा कितना हो गया?
क्या तुम्हारा अब नया औसत छह हो गया? यस। क्या औसत एक से बढ़ा? बोलोगे हाँ बढ़ा एक से। अच्छा अब एक काम और करेंगे, लेटेस्ट से इस तीन को वापस लाते हैं और इस आठ को कहते हैं तुम यहां वापस जाओ, भगा दिया फिर से, ठीक है। और थोड़ा सा इसको इधर कर लेते हैं ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो। बहुत ध्यान से समझना, ये Concept बहुत मजेदार है, ठीक है। अब मैं कहूंगा मेरा थोड़ा मूड ज्यादा खराब हो गया, मैं कहूंगा तुम दोनों जाओ और, और तुम दोनों आ जाओ यहां पर। जरा बताओ अब औसत क्या हो गया? आपने कहा अब मेरा जो औसत हो गया ना वो हो गया सात हुआ। अब मैं कहूंगा ना फिर से वही काम करते हैं, तीन चार को ले आते हैं, इस तीन को ले आओ और इस चार को ले आओ और, और इनको जो ना इनको फिर से वहीं पहुंचा देते हैं। फिर देखो मैं एक काम और करने जा रहा हूं, मैं कहूंगा अब मैं इस तीन चार को हटाऊंगा, तीन चार पांच तीन नंबर को हटा दिया और, और मैंने क्या किया, आठ को ले आया, नौ को ले आया और दस को ले आया। जरा बताओ औसत क्या हो गया? एक कहां छूट गया, साथ में आना था ना, ठीक है। जरा औसत बताओ कितना हो गया, आठ हो गया। जरा एक बात बताओ मुझे, जब हमने एक नंबर हटाया पहले से शुरुआत से और एक नंबर हम बाद वाला लेके आए, पहले का नंबर एक हटाया और अगला कॉन्जिक्यूटिव नंबर लेके आए, तो औसत एक से बढ़ा था, याद है? जब हम दो नंबर को हटा के तीन और चार हमने हटाया था और आठ और नौ लेके आए थे तो औसत दो से बढ़ा था, और जब हमने तीन तीन नंबरों को हटाया तो औसत तीन से बढ़ा। इसका मतलब यह है कि जब आपके पास कभी भी कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स दिए हों, क्रमागत नंबर दिए हों, और आपने अगर एक्स नंबर्स हटा दिए शुरुआत के और बाद के एक्स नंबर और उसकी जगह जोड़ लिए, तो आपका औसत एक्स से बढ़ जाएगा। क्या ये बात ध्यान रहेगी आपको? राइट? क्या इस बात को आप लिखना चाहेंगे अपनी कॉपी में? लिखना भी चाहिए, इतनी अच्छी चीज मिल गई कि अगर आपके पास कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स हैं, मैं लिख रहा हूं यहां पर, अगर आपके पास क्रमागत प्राकृत संख्याएं हैं आपके पास, बहुत ध्यान सुनिएगा, क्रमागत प्राकृत संख्याएं आपके पास हैं और आप इनके साथ क्या करो कि first x consecutive numbers are dropped, पहले x consecutive numbers drop कर दिए जाएं and next x consecutive numbers are included, x consecutive numbers are dropped from start, ये लिख लेना from start, यहां लिखना है स्टार्ट में और यहां एंड में, तो यहां पर आपको लिखना है कि then average increases by x. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। इसको हिंदी में अगर लिखेंगे तो आप कहोगे पहले x क्रमागत संख्याएं हटा दो, शुरू से हटा दो, और x क्रमागत संख्या बाद में जोड़ दो, बाद में औसत यानी Average x से बढ़ेगा। तो ये Concept ना बहुत जरूरी है समझना, and you will never forget it because I have shown you the process how it happens. अब आते हैं यहां पर इस सवाल में आते हैं। इस सवाल को अब देखो, अब इस सवाल को देखोगे तो आप कहोगे कि तुरंत हो जाएगा। कैसे? आप कहोगे पहले मेरा औसत n था, 10 नंबर आपने शुरुआत में ड्रॉप किए और बाद में 10 नेक्स्ट कंसेक्यूटिव नंबर्स आपने जोड़े, तो आप कहोगे बाद का औसत जो m है वो n से 10 ज्यादा होगा क्योंकि 10 नंबर आपने ड्रॉप किए इधर और 10 उधर जोड़ दिए, ठीक है। तो यहां से आपको मिल गया एक इक्वेशन कि m माइनस एन की वैल्यू क्या है, 10 है। फिर आप कहोगे यार एक इक्वेशन और दी है क्वेश्चन में, और वो इक्वेशन है ये वैल्यू दी है। आप कहोगे इसको अगर मैं फैक्टराइज करके ऐसे लिखूं कि m minus n into m plus n 600 के बराबर है, और आप तुरंत बोलोगे कि भाई देखो ये वैल्यू मुझे दी हुई है, ये वैल्यू मुझे कितना दी हुई है, 10 के बराबर दी हुई है, तो क्या यहां से m प्लस एन की वैल्यू आ जाएगी तुम्हारी, कितनी आ गई, 60 के बराबर आ गई। तो ये तुम्हारा इक्वेशन नंबर 1 है और ये तुम्हारा क्या है, इक्वेशन नंबर 2 है। इनको सॉल्व करो 1 एंड 2 को। अगर 1 एंड 2 को सॉल्व करोगे तो एक बार जोड़ोगे तो m की वैल्यू आएगी 2m बराबर 70 आएगा, m की वैल्यू कितनी आ गई 35, और m 35 कहीं भी रख दो, यहां रख दो, तो n की वैल्यू कितनी आ गई 25, अंतर क्या है 10 है, m 35 आ गया, n तुम्हारा 25 आ गया। अब हम करेंगे सवाल को सॉल्व। तो आप कहोगे 3m प्लस 5n, ये दो नंबर्स है मेरे, इनका औसत क्या होगा, ये मत कर देना 5 3 8, ठीक है। कई लोग कहेंगे 3m प्लस 5n वेटेड Average लगाना है, m और n का 5 3 रेशियो 5 में, तो 8 से डिवाइड कर देंगे। नहीं महाराज, ये नहीं करना है। ये 3m एक नंबर है, 5n एक नंबर है, ऐसा नहीं कि n m और n को 3 रेशियो 5 में लिया गया है, नहीं, ये वेटेड Average का सवाल नहीं है। ये बोल रहा है कि 3m और 5n का औसत निकाल दो।
तीन एम थ्री इंटू एम है और five N five into N है, तो आप कहोगे यहां से तीन इंटू पैंतीस प्लस पांच इंटू पच्चीस डिवाइडेड बाई दो। पैंतीस को तीन से गुणा करोगे बेटा तो आएगा नब्बे और पंद्रह एक सौ पांच, पच्चीस इंटू पांच आएगा तुम्हारा एक सौ पच्चीस, इसको आप करोगे दो से विभाजित यानी डिवाइड, तो ये हो गई तुम्हारी वैल्यू दो सौ तीस बटा दो, जो कि होता है एक सौ पंद्रह, और एक सौ पंद्रह आपका कहां दिया हुआ है डी। तो ये कॉन्सेप्ट अगर पता है तो ये सवाल ऐसे हो जाएगा, लापता हो जाएगा, कर दोगे झटाक से, नहीं पता होगा तो नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट जो पढ़ाया आपको, उम्मीद करता हूं ध्यान रखोगे आप। क्वेश्चन नंबर सात देख लीजिए।